नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का कंपटीशन Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे हम बोल रहे हैं CGPSC Mains आंसर राइटिंग। इसमें आज हम देखने वाले हैं पेपर सिक्स और पेपर सिक्स के जो भाग तीन है उसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए भाई, बिना किसी देर के, बिना किसी विलंब के प्रारंभ करें, श्री गणेश करें आज की इस वीडियो का। अब देखिए, आज बात करते हैं अगर इस वीडियो में, तो सबसे पहले तो जानने का, समझने का ये जरूरत है हमको कि आज के इस टॉपिक में हम क्या-क्या डील करने वाले हैं। देखिए, आप जब डील करेंगे तो सबसे पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं कि किस प्रकार से क्वेश्चन आज के हम इस वीडियो में डील करने वाले हैं। देखिए, इसमें लिखा है घोटुल के प्रकार, ये लिखे घोटुल। उसके बाद लिखा है जनजाति समाज की चार विशेषताएं या चार कैरेक्टरिस्टिक्स लिखना है। उसके बाद बोला है कि गोत्र को परिभाषित कीजिए। उसके बाद है आपके लिए क्या, टोटम क्या होता है। तो टोटम जब पढ़ते हैं तो उसी के साथ टोटमवाद भी आता है और टैबू भी आता है। तो यहां से आपको दो नंबर के और क्वेश्चन बनते हैं। उसके बाद एक ऐसा क्वेश्चन जहां से आपको आठ नंबर के आता है और आपको एक ऐसा क्वेश्चन जो पंद्रह नंबर का आता है। तो आठ नंबर और पंद्रह नंबर के आज हम एक एक सवालों को क्या करने वाले हैं, अच्छे से डील करने वाले हैं कि कैसे हम इसको फॉर्म करें और कैसे हम बेहतर लिख सकते हैं जिससे वो हमको ज्यादा से ज्यादा नंबर देने के क्या क्या हो जाए, मजबूर हो जाए। तो चलिए भाई देखिए, सबसे पहले आज हम देखते हैं, अगर हमको यहां से देखिए एक युवा गृह को पूछा, युवा गृह से आप क्या समझते हैं, घोटुल के सामाजिक एवं सांस्कृतिक महत्व पर प्रकाश डालिए, ये इसको बोल रहा है। उसके बाद अगला सेम प्रश्न को चेंज कर दिया है, सेम क्वेश्चन है और बोला है उरांव जनजाति के युवा गृह पर लेख लिखिए। अब अगला क्वेश्चन हमको क्या पूछ सकता है, जैसे हम जानते हैं कि हमारे पास युवा गृह अलग अलग जनजातियों में होते हैं। जैसे सबसे पहले अपन क्या पढ़े थे, मुड़िया। मुड़िया के बाद अपन क्या पढ़ रहे हैं अभी, उरांव। और उरांव के बाद अपन क्या पढ़ते हैं, परजा भी पढ़ते हैं। हम इसी में अबुझमाड़िया पढ़ते हैं, हम इसी में पढ़ते हैं, हम इसी में पढ़ते हैं आपके लिए भूइया जनजाति। तो हम बहुत सारी जनजातियों को और क्या देखते हैं आपके लिए, जनजाति गृह देखते हैं, युवा गृह देखते हैं। तो हम देखेंगे कि ये जो युवा गृह होता है, तो अभी तो आपको दो नामों से पूछ पूछ चुका है, लेकिन ऐसा थोड़ा है कि आपके लिए जो परजा का रंग, जो सॉरी परजा का जो धागा बक्सर होता है, भूइया का जो आपके लिए रंग भंग होता है, और बिरहोर का जो आपके लिए क्या होता है, गीती ओना। तो गीती ओना ये इन नामों से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। और आप पेपर में पढ़ के जाए रहेंगे कि सर हम तो केवल घोटुल के बारे में पढ़े हैं और हम केवल किसके बारे में पढ़े हैं, धुमकुरिया के बारे में पढ़े हैं। लेकिन आपको कुछ क्वेश्चन क्या हो जाते हैं, थोड़ा अलग से आ जाते हैं जो हम कभी तैयारी नहीं किए रहते। तो अगर यही क्वेश्चन अगर आपको जैसे गीतियोना पूछ दिया, अबुझमाड़िया में भी गोटुल मनाते हैं, परजा में धागा बक्सर होता है और भुइयां में रंगभंग आपके लिए क्या होता है, आपके लिए जनजाति युवा गृह होता है। तो हम देखेंगे अगर इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे तो उसको कैसे डील करेंगे। साथ में अगर देखेंगे इसी को अगर हमको आठ नंबर में लिखना है तो हम कैसे चार पॉइंट बनाएंगे जिसमें वो दो दो नंबर को बहुत आसानी से लिख सकते हैं और हमको बिल्कुल हेजिटेशन नहीं होगा कि हम उसको लिखने में कि सर ये इसमें कम लिखना है ज्यादा लिखना है, क्योंकि हमारे पास वर्ड्स पहले से डिफाइन रहेंगे कि हमको कैसा लिखना है। ठीक है जी, और मैं लास्ट में आपको लिख के भी दिखाऊंगा कि किस प्रकार से ये चीजें जाएंगी। और एक प्रश्न जो आपको पंद्रह नंबर में आता है, सामाजिक जनजातियों के सामाजिक जीवन या सोशल एस्पेक्ट ऑफ ट्राइब्स देखोगे, उसमें आता है जनजातियों में अधिमान्य विवाह या जनजातियों में प्रचलित विवाह। तो जो मैरिजेस होते हैं ट्राइब्स में उसको भी प्रकार में, अब अभी तक आपको प्रचलित विवाह के बारे में पता है, अधिमान्य विवाह क्या होता है सर, तो ये अधिमान्य विवाह आपको दो दो बार पंद्रह पंद्रह नंबर में पूछा है। तो आज हम इस दोनों प्रश्न को डील करेंगे। तो चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। देखिए सबसे पहले अपन चलते हैं, तो सबसे पहले बोल रहा है युवा गृह से आप क्या समझते हैं, घोटुल के सामाजिक एवं सांस्कृतिक महत्व को पर प्रकाश डालिए। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमको समझना पड़ेगा कि युवा गृह क्या चीज होता है। तो देखिए युवा गृह ये अपने नाम से बता रहे हैं युवा गृह। युवा मतलब होते हैं हमारे पास क्या, युवक युवतियां, मतलब हमारे पास यहाँ जो टीनेजर मेल फीमेल होते हैं, जो बॉयज और गर्ल्स होते हैं उसकी बात, और गृह मतलब होता है कि आपके लिए घर, या इसी को बोल सकते हैं अपन हाउस। तो हम ये बोल सकते हैं ये टीनेजर्स का एक हाउस होता है, लेकिन ये कैसा हाउस होता है, तो देखिए क्या होता है, गांव के बाहर, गांव के बाहर एक पृथक मकान होता है, गांव के बाहर एक पृथक मकान होता है, एक सेपरेट हाउस होता है फ्रॉम विलेज। दूसरा ये क्या होता है, युवक युवतियों का, युवक युवतियों का, युवक युवतियों का रात्रि मिलन केंद्र होता है। रात्रि मिलन केंद्र मतलब आप देखोगे तो इसमें ये दिन में नहीं जाते, ये कहाँ पे जाते हैं, रात में जाते हैं। और रात्रि मिलन केंद्र मतलब बोल सकते हैं अपन क्या, आपके लिए नाइट मीटिंग सेंटर होता है, ये नाइट मीटिंग सेंटर। तीसरा, तीसरा अपन बोल सकते हैं इसमें क्या चीज करते हैं, तो ये यहाँ पे जाने के बाद क्या करते हैं जी, तो हमको याद रखना पहले युवक युवतियों का रात्रि मिलन केंद्र होता है। और याद रखना तीसरा, तीसरा पॉइंट हम क्या करेंगे, यहाँ ये जाके अपने सामाजिक, यहाँ इनको सामाजिक शिक्षा प्रदान की जाती है, सामाजिक शिक्षा प्रदान की जाती है, to provide the social knowledge. तो इनको अपने सोसाइटी के बारे में बताया जाता है। चौथा अगर हम इसी में देखें तो इनका क्या मानसिक विकास किया जाता है, मेंटल डेवलपमेंट, तो इनका मानसिक विकास किया जाता है यहाँ पे। साथ में आप देखोगे तो बहुत सारे और रीति रिवाज होते हैं, रीति रिवाज कस्टम्स होते हैं हमारे पास। तो अगर इन रीति रिवाजों की बात किया जाए, इन कस्टमर्स की बात किया जाए, तो रीति रिवाज में इनको तीन प्रकार के रीति रिवाज। सबसे पहले इनके सांस्कृतिक, कल्चरल, दूसरा सामाजिक मतलब सोशल, और तीसरा हमको याद रखना है इसमें क्या, पहला सांस्कृतिक, दूसरा सामाजिक और तीसरा इनके राजनीतिक। इनके भी बारे में बताया जाता है कि अगर आप अपन लाइफ में एक इंटर करते हैं तो हमारे पास कौन कौन से एस्पेक्ट्स होना चाहिए, कौन कौन से हमारे पास कस्टम्स होते हैं, कौन कौन चीज़ें समाज में स्वीकार होती है और कौन कौन सी चीज़ें हमारे लिए समाज में स्वीकार नहीं होती, मतलब कौन सा सोसाइटी में एक्सेप्टेबल है, कौन कौन सा एक्सेप्टेबल नहीं है। अब देखिए छठवां हमको क्या करना है, इसमें आप देखोगे तो ये जो गोटुल होता है या सॉरी ये जो युवा गृह होता है जहाँ पे क्या करते हैं जो टीनेजर्स होते हैं वो जाते हैं, तो हमको याद रखना है इसमें जो सदस्यता होती है, इसमें जो सदस्यता होती है मतलब जितने जन टीनेजर्स वहां पे जाते हैं वो अपने जीवन को सीखने सीखने के लिए जाते हैं। यहाँ पे इनको क्या होता है, शारीरिक संबंध बनाने, शारीरिक संबंध बनाना क्या होता है, प्रतिषेध होता है। यहाँ पे इनको फिजिकल रिलेशन ये नहीं बना सकते बिफोर मैरिज। और लास्ट में याद रखना इनकी सदस्यता की समाप्ति, सदस्यता की समाप्ति। अगर ये क्या करते हैं, शादी करते हैं, विवाह करते हैं, तो आफ्टर मैरिज इनका जो आपके लिए यहाँ का जो युवा गृह का मेंबरशिप होता है वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, टर्मिनेट हो जाता है, या स्वयं से क्या हो जाता है जी, समाप्त हो जाता है, स्वयं से समाप्त हो जाता है या सेल्फ टर्मिनेशन हो जाता है जिन सदस्यों का जो घोटुल का। अभी यहाँ पे सॉरी घोटुल नहीं बोलना चाहिए, युवा गृह का। अब युवा गृह क्यों बोल रहे हैं भाई, हम वहां पे गए हैं क्यों, ताकि हमको शादी में क्या क्या होता है, शादी के बाद जीवन कैसा रहता है, और शादी के बाद जो चीजें हमको जैसे ऐसे दिखता है कि हम अगर किसी लड़की को ऐसे ऐसी लड़की देख के इम्प्रेस हुए हैं जो भयंकर मेकअप करती है, सर वो भयंकर सुंदर है, उसके बगैर तो मैं जी नहीं सकता करके, तो वहां पे क्या होते हैं कुछ बुजुर्ग लोग भी होते हैं, तो एक बुजुर्ग महिला होती है और एक बुजुर्ग पुरुष होता है, वो उसको बताता है भैया नहीं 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 नहीं, किसी के आप क्या करोगे, चाल ढाल, उसके बाल, उसके गाल को देख के इम्प्रेस हो जाए, वहां पे आपके लिए वहां क्या हो सकते हो, आप निपट सकते हो। और कोई लड़की बोल रही कि सर मुझे क्या करना है, किसी एक लड़के का एट पैक है, मैं उस एट पैक को देख के क्या हुई हूँ, इम्प्रेस हुई है, तो वहां पे एक जन डोकरी दाई रहेगी, वो एक बुजुर्ग महिला रहेगी, वो बताएगी नहीं नहीं नहीं, किसी के एट पैक को देख के मत जाना, और रात को दो पैक और मारता होगा, वो चक्कर में क्या होगा, वो केवल अपने और अपने ऊपर ध्यान देगा, वो तुम पे ध्यान नहीं देगा। ये सभी प्रकार की शिक्षा कहाँ पे दिया जाता है, युवा गृह। तो ये पहला आपके लिए, अगर मैं दो नंबर में लिखूं तो दो नंबर में ये बता सकता हूँ कि युवा गृह क्या चीज होता है। दूसरा, अगर हम यहीं पे चले अगले दो नंबर के पैरा में हमको क्या लिखना है, युवा गृह के उद्देश्य। अगर युवा गृह के उद्देश्य पूछा जाए तो ये जो कार्य होते हैं वही इसके उद्देश्य होते हैं। अब इसको हमको अलग से अगर हमको दो नंबर में लिखना है तो हम क्या करें, आधे आधे नंबर के हम चार पॉइंट्स बना लें और चारों पॉइंट्स में अपन इसको क्या कर ले डील। सबसे पहले तो हमको याद रखना यहाँ पे क्या किया जाता है, युवाओं को, जो युवक युवतियां हैं दोनों टीनेजर जो होते हैं आपके लिए मेल और फीमेल, युवक युवतियों को क्या करते हैं अपन, सामाजिक शिक्षा, सामाजिक शिक्षा प्रदान करते हैं, आपके लिए सोशल नॉलेज प्रोवाइड करते हैं। दूसरा, इनको रीति रिवाज, जो कस्टम्स होते हैं, रीति रिवाज होते हैं, उससे परिचय कराते हैं। तो इंट्रोड्यूस the customs of सामाजिक मतलब सांस्कृतिक, तो सांस्कृतिक को कल्चर बोलेंगे। दूसरा हमारे पास सामाजिक, तो सामाजिक को अपन क्या बोलेंगे, आ, क्या बोलते हैं, सोशल। उसके बाद हम एक बोल चीज और बोल सकते हैं कि यहाँ पे इनके आर्थिक जो रीति रिवाज, आर्थिक रीति रिवाज मतलब क्या चीज होता है, अगर जीवन को जीना है भाई तो जीवन को जीने के लिए हमको कुछ अमाउंट चाहिए होता है, कुछ पैसा चाहिए होता है, कुछ हमारे पास वो होना चाहिए, संपत्ति होना चाहिए। उससे ऐसा नहीं कि जीवन प्यार से चला जाता है। अगर प्यार से चला जाता है तो लोग कमाते धमाते कहीं नहीं कमा, ऐसा होता है ना कि लोग कमाते धमाते लेकिन कमा धमा रहे हैं, तो सबके बारे में बताता है। तीसरा हमको याद रखना है ये क्या होता है आपके लिए, इसके उद्देश्य अच्छे जीवन साथी के चुनाव, अच्छे जीवन साथी का चुनाव, अच्छे जीवन साथी का चुनाव, to choosing a good life partner. और चौथा याद रखना, ये बताता है कि समाज में, सोसाइटी में क्या चीज स्वीकार्य है, कौन चीज आपके लिए एक्सेप्टेबल है और कौन चीज अस्वीकार्य है, मतलब नॉन एक्सेप्टेबल है। तो इन चीजों को क्या किया जाता है, ये इनको बताता है कि यही इनके क्या है, उद्देश्य है। तो कोई भी बच्चा जब यहाँ पे जाता है, अब बोलोगे सर वो बच्चा कैसे, मतलब अगर यहाँ जनजातियों में हम देखते हैं कि बारह तेरह साल की उम्र से, आयु से, एज से इनकी विवाह स्टार्ट हो जाती है और मान के चलते हैं जैसे अट्ठारह उन्नीस साल तक इन लोग क्या कर लेते, शादी कर लेते। तो इस बीच के जो बच्चे रहते इनको अपने आने वाले लाइफ के बारे में कोई नॉलेज नहीं होता, तो इनको यहीं पे इन उद्देश्यों के साथ भेजा जाता है। और ये क्या होता है, अगर आप देखोगे तो आपके लिए युवा गृह, तो युवा गृह में आठवां एक और पॉइंट डाल सकते हैं, अगर इसी में डाले तो, वहां पे नहीं है तो मैं यहाँ, ये आपके लिए क्या है, एक मनोरंजक, मनोरंजक विद्या स्थल होता है, एक इंटरटेनमेंट लर्निंग हाउस होता है, जहां पे अपन जाते हैं और हम आप, हमारे पास दो बुजुर्ग लोग रहते हैं, एक मेल होता है एक फीमेल होता है, जो हमको लाइफ के बारे में गाइड करते हैं। वो अपने जीवन के बारे में अपने स्व अनुभव को बताते हैं, सेल्फ एक्सपीरियंस को बताते हैं कि जीवन कैसा, ऐसा नहीं है जैसे हम देखते हैं। जैसे हम क्या करते हैं, जब किसी से प्यार करते हैं तो कुछ नहीं करना होता, दाई दादा हमको पैसा दे दिए, हमारे पास गाड़ी में पेट्रोल है, बढ़िया घुमा रहे, होटल में खिला रहे हैं। लेकिन शादी के बाद ये चीजें उल्टा हो जाती है, लड़के को कमाने भी जाना है, उसके बाद पैसा भी बचाना है, उसको ससुराल भी जाना है, सभी चीजें होते हैं। तो वो उसके कॉम्प्लेक्सिटी को बताएगा कि किस प्रकार से जीवन कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। और जैसे आप चीजों को देखते हो जीवन आपके लिए उतना आसान नहीं रहेगा। तो इन सब चीजों को वहाँ जो बुजुर्ग महिला, जो बुजुर्ग पुरुष होते हैं उनके द्वारा बनाया जाता है। अब देखिए हम लोग अब तीसरे पड़ाव के लिए चलते हैं। हमको प्रश्न पूछा गया था घोटुल के बारे में, तो अगर घोटुल के बारे में हमको प्रश्न पूछा है, देखिए <clears throat> घोटुल, घोटुल में सबसे पहले हमको देखना है यहाँ पे जो सदस्य होते हैं, ये घोटुल, घोटुल को क्या पढ़े थे अपन, घोटुल मुड़िया जनजाति का, मुड़िया जनजाति का, मुड़िया जनजाति का हमारे पास क्या है, युवा गृह। अब देखिए इसी में अपन देखेंगे तो हमारे पास इस घोटुल में क्या रहेंगे, सदस्य रहेंगे। तो अपन दो प्रकार से देख सकते हैं। पहला हमारे पास होता है पुरुष सदस्य, पुरुष सदस्य, और दूसरा दूसरा हमारे पास कौन होती है, महिला सदस्य। तो ये अपन को याद रखना पुरुष सदस्य। पुरुष सदस्य में हमको ये याद रखना है, पुरुष सदस्य में ये इसको क्या बोलते हैं हम लोग, चेलिक। ये जो घोटुल में जो लड़के जाते हैं उनको बोला जाता है चेलिक, और यहाँ पे जो महिला होती है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, मोटियारिन। तो ये जितने जन बच्चे होते हैं, मतलब सीधा सीधा बात कर सकते हैं, ये जो चेलिक होता है यही का मतलब, इसी का मतलब होता है निब्बा, और यहाँ जो मोटियारिन होती है उसी का मतलब होती है निब्बी। तो आप ये निब्बा और निब्बी ये दोनों वर्ड से बढ़िया अच्छे से प्रचलित होंगे कि ये निब्बा और निब्बी क्या चीज होते हैं करके। अब देखिए जो चेलिक होता है, जितने लड़के हैं उन लड़कों का क्या रहेगा, हमारे पास एक मुखिया, एक बुजुर्ग रहेगा, उसी को अपन क्या बोलेंगे, सिरेदार। तो अपन याद रखना सरदार और सरदार का चेला, तो ये याद रखना सरदार और सरदार का चेला, ये हमारे पास क्या होता है, पुरुष प्रमुख होता है, है ना जी। उसके बाद याद रखना मोटियारिन, तो इसमें क्या होती है, महिला जो प्रमुख होती है, महिला प्रमुख, इस पहला प्रमुख को बोला जाता है जो वुमेन हेड होती है उसको बोलते हैं अपन क्या यहाँ पे बेलोसा। तो ये हमको याद रखना जी यहाँ से बेलोसा। तो देखिए शुरू के दो नंबर में अपन क्या किए, युवा गृह क्या होता है वो बताए। दूसरे दो नंबर में अपन बताए युवा गृह के क्या उद्देश्य होते हैं। तीसरे अपन दो नंबर में बताएंगे कि घोटुल में जो पुरुष सदस्य होते हैं उसको चेलिक बोलते हैं, महिला सदस्य को मोटियारिन बोलते हैं, पुरुष के प्रमुख को क्या बोलते हैं, आपके लिए जो मेल हेड होता है उसको सिरेदार बोलते हैं, और जो आपके लिए वुमेन हेड होती है उसको क्या बोलते हैं, बेलोसा बोलते हैं। तो ये हमको याद रखना। अब हमको याद रखना है अगला कि ये घोटुल में और हमारे लिए कौन कौन लोग होते हैं। देखिए अगर हम घोटुल देखें <clears throat> तो घोटुल में हम लोग क्या देखे थे कि यहाँ पे हमको शिक्षा दी जाती है घोटुल। अब ये घोटुल में अपन और कुछ एस्पेक्ट दे सकते हैं, जैसे घोटुल के देवता कौन होते हैं, घोटुल के देवता। अगर हम ये घोटुल के देवता को देखें तो इन्हीं को बोला जाता है लिंगोपेन, ये लिंगोपेन बोला जाता है। अब ये लिंगोपेन की स्तुति में, मतलब इसके जब प्रे करते हैं तो हम एक गीत गाते हैं जिसको बोलते हैं अपन लिंगोपेन गीत, ये लिंगोपेन गीत। अब ये लिंगोपेन गीत में इसको जो लिंगोपेन जी है, ये लिंगोपेन, इनको क्या बोला गया है, the God of earth बोला गया है, या इन्हीं को बोला गया है धरती का देवता। तो ये अपन को याद रखना, the God of earth या धरती के देवता बोला गया इसी में। दूसरा ये हो गया। अब दूसरा अपन को देखना है घोटुल का घोटुल का मुख्य वाद्य यंत्र, मेजर अगर आपके लिए इंस्ट्रूमेंट देखा जाए, मेन इंस्ट्रूमेंट, सॉरी मुख्य वाद्य यंत्र, मेजर आपके लिए इंस्ट्रूमेंट देखा जाए, मेन इंस्ट्रूमेंट देखा जाए तो इसी को बोलते हैं मांदर। और अगर आप देखोगे जितने जन हमारे पास निब्बा निब्बी, जितने जन लड़के लड़की जो युवक हैं वो क्या किया जाता है घोटुल में, तो घोटुल का आपको देखना चाहिए मुख्य नृत्य, मेन डांस। अगर मुख्य नृत्य देखा जाए तो ये मांदर के थाप में नाचते हैं, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं अपन, मांदरी, इसी के थ्रू अपन नाचते हैं। और लास्ट में याद रखना घोटुल का मनोरंजक नृत्य, तो ये अपन घोटुल का मनोरंजक नृत्य देखिए। अब ये घोटुल का मनोरंजक नृत्य क्या है हमारे लिए जी, इसी को बोलते हैं हुलकी पाटा। तो ये हमको याद रखना है हुलकी पाटा। तो ये सब चीजें हैं जी हमारे लिए, अगर हम इसको पढ़ना चाहें तो देखिए। तो अगले दो नंबर में अपन ये लिख दिए, तो हमारे पास लगभग आठ नंबर के कंटेंट हैं। अगर हम देखें शुरू के दो नंबर में हम ये बता दें कि युवा गृह क्या चीज होता है, दूसरे दो नंबर में हम बता दें युवा गृह के क्या उद्देश्य है, तीसरे युवा गृह में ये बता दें कि हमारे पास मेल और फीमेल जो आपके लिए जो आपके लिए घोटुल के सदस्य होते हैं, मेंबर होते हैं, वो उनको क्या बोला जाता है। उसके बाद जो उसमें मेल और फीमेल के जो हेड होते हैं उनको क्या बोला जाता है करके, ठीक है जी। अब अगला अगला दो नंबर में अपन को क्या बताना है यहाँ से आपके लिए घोटुल, घोटुल में किसकी पूजा होती है, घोटुल के जो मेन इंस्ट्रूमेंट क्या है, और घोटुल में जो मुख्य डांस, मेन जो डांस होता है और जो इसमें इंटरटेनिंग डांस होता है उसको क्या क्या बोलते हैं। अब देखिए प्रश्न में आपको पूछा था इसके इसके सामाजिक और आपके लिए धार्मिक महत्व क्या लिखा था, देखिए प्रश्न एक बार पढ़ते हैं देन अपन चलते हैं। सामाजिक और सांस्कृतिक महत्व, देखिए सामाजिक और सांस्कृतिक महत्व को अगर लिखा जाए तो क्या चीज होगा, इसका सामाजिक महत्व क्या है। सामाजिक महत्व, सामाजिक महत्व मतलब होता है आपके लिए सोशल इंपॉर्टेंस। अगर इसका सोशल इंपॉर्टेंस देखा जाए तो हमको ये बताया जाता है कि समाज में, सोसाइटी में किन चीजों की स्वीकार्यता है, स्वीकार्यता है और कौन कौन से चीजों की अस्वीकार्यता है, मतलब कौन कौन सा चीज आपके लिए क्या है, एक्सेप्टेबल है और कौन कौन सा नॉन एक्सेप्टेबल है, उन सब चीजों को बताया जाता है। जैसे अपन को बोला जाता है कि सुबह सुबह हमको क्या करना है, नहाने के बाद ही किस में जाना है, हमको किचन में जाना है, तो ये चीज बताया जाएगा। नहीं तो सामने में आप जिस घर में शादी होके जाओगे वहां आपके जो सास ससुर रहेंगे उनको बुरा लगेगा कि हमारे घर का कल्चर नहीं जानती कि हमारे यहाँ जब रसोई में जाते हैं तो बिना नहाए अपन नहीं जाते करके ये बताया जाता है। दूसरा, जैसे महिलाओं को कुछ बातें बताई जाती है, जैसे पुरुष क्या है कहीं पे भी जैसे पैर फैला के बैठ गए, महिलाएं पैर फैला के नहीं बैठ बैठ सकती, महिलाएं जो है जोर जोर से आवाज करके नहीं हंसती, क्योंकि महिलाओं को क्या करता है समाज को अपने मुट्ठी में आराम से सबको अनुशासन सिखाते सिखाते चलना होता है। अगर कोई एक अच्छी बहू नहीं है तो वो अच्छी माँ नहीं बन सकती, ऐसा अनुमान लगाया जाता है, क्योंकि अगर वो कुछ चीजों को सीखे रहेगी तभी तो अपने आने वाले जो वंश है, अपने आने वाले जनरेशन को वो अच्छे तरीके से गाइड कर पाएगी। उन सब चीजों का आपके लिए इसमें बताया जाता है। दूसरा, इसी में अपन देखे थे क्या सांस्कृतिक महत्व।
<clears throat> सांस्कृतिक महत्व, सांस्कृतिक महत्व में ये है कि हमारे कल्चर का इंपॉर्टेंस क्या इसमें अगर घोटुल का कल्चरल इंपॉर्टेंस देखा जाए, जैसे अपन क्या गोदवाते हैं, गोदना, अपन बीच बीच में पैरों में क्या लगाते हैं, अलता लगाते हैं, तो वो सब क्या है हमारे संस्कृति का एक पार्ट है। जैसे मेहंदी लगाते हैं तो ये हमारे संस्कृति का एक हिस्सा है। तो हमको बताते हैं कि कौन कौन से इवेंट में हमको कौन कौन सी चीजों को करना चाहिए और कौन कौन से इवेंट में कौन कौन सी चीजों को नहीं करना चाहिए। ऐसे रहता है ना, जैसे हमारे यहाँ भी जब कमरछठ हम लोग मनाते हैं तो कमरछठ में कभी भी गाय के दूध का प्रयोग नहीं किया जाता, उसमें प्रयोग किसका किया जाता है, उसमें भैंस के दूध का प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रकार के कुछ डू और कुछ डोंट्स, कुछ चीजें जो करनी है, कुछ चीजें जो नहीं करनी है, उन सब चीजों को यहाँ बताया जाता है। तो इस प्रकार से हम इसके सामाजिक और सांस्कृतिक महत्व को लिख सकते हैं। अब देखिए इसी में सेम प्रश्न हमको पूछा था कि आपके लिए उरांव जनजाति के जो युवा गृह हैं उसके ऊपर आप टिप्पणी करें या उनके ऊपर लेख लिखे। देखिए ये क्वेश्चन भी आपको आठ नंबर में पूछा था जी। देखिए ये आपको छत्तीसगढ़ में उरांव जनजाति के युवा गृह पर एक लेख लिखिए, तो आप इसके लिए बिल्कुल अलग से प्रिपेयर नहीं करेंगे, यही चीज है। चाहे हमको पूछेगा परजा, परजा में हमारे पास क्या होता है जी, धागा बक्सर होता है क्या आपके लिए, धागा बक्सर। अब ये पूछ देगा यही प्रश्न को थोड़ा सा बदल के, जो छत्तीसगढ़ के आपके लिए परजा जनजाति के युवा गृह पर एक लेख लीजिए। अब ये अब धागा बक्सर के बारे में तो कोनो किताब लिखा नहीं है, तो सर इसको कैसे डील करें, एकदम आसान है, आराम से इत्मीनान से चीजों को देखना है। पहले हम दो नंबर में बताएंगे कि युवा गृह क्या चीज होता है, अगले दो नंबर में तो ऐसे बोलेंगे, युवा गृह करके नहीं लिखेंगे, हम बोलेंगे धागा बक्सर युवा गृह, पहले दो नंबर, दूसरा धागा बक्सर युवा गृह के उद्देश्य, तीसरा अब हमको लिखना पड़ेगा कि इसके बारे में क्या चीज जानते हैं, तब हम बताएंगे कि ये परजा जनजाति में जो हमारे पास कौन रहते हैं, युवक रहते हैं, युवतियां रहते हैं, उनको ये जब सब चीजें बताई जाती है, सिखाई जाती है। चूंकि कोई किताब इसको लिखा नहीं है तो इसके कम चांसेस है कि आपको कितने नंबर में पूछे, आठ नंबर में। लेकिन हमको प्रश्न पूछा है उरांव जनजाति का, और उरांव जनजाति को हम सभी किताबों में पढ़ते हैं, मतलब यहां से क्वेश्चन है। अब इसको कैसे डील करें, अब देखिए शुरू के दो नंबर में हमको यही लिखना है, युवा गृह के जगह हम लिखेंगे यहाँ पे क्या आपके लिए, धुमकुरिया युवा गृह। अगर हम धुमकुरिया युवा गृह सेम टू सेम लिखेंगे, उसके बाद बताएंगे धुमकुरिया युवा गृह के उद्देश्य, हम ये नहीं बताएंगे ना घोटुल के, तो जैसे मुड़िया जनजाति है तो घोटुल युवा गृह के उद्देश्य लिखेंगे, और अगर हम उरांव जनजाति में लिख रहे हैं तो धुमकुरिया युवा गृह के उद्देश्य लिखेंगे। तो ये हमारा चार नंबर पहले से आपके लिए हो गया। अब देखिए हम क्या बोले थे, घोटुल में जो पुरुष और महिला सदस्य हैं, अब हमको यहां से थोड़ा सा देखना पड़ेगा इसी को। अगर मैं बात कर रहा हूं किसके लिए, उरांव जनजाति का युवा गृह, उरांव जनजाति का युवा गृह, तो ये उरांव जनजाति का युवा गृह हमको ये देखना है। अब देखिए भाई, आपको सबसे पहले उरांव जनजाति का युवा गृह, अब देखिए यहां से अगर हमको इसको देखना है तो इसको हम कैसे करेंगे, देखिए उरांव जनजाति का युवा गृह। अब ध्यान से देखिए, देखिए सबसे पहले तो हम बताएंगे कि युवा गृह क्या है। ये हम जैसे उसमें बताए थे दो मार्क्स में अपन इसी को डील करेंगे। अगले दो मार्क्स में दूसरे नंबर में हम बताएंगे कि युवा गृह के क्या उद्देश्य है। मतलब आपके लिए उरांव जनजाति का जो युवा गृह होता है इसी को अपन क्या बोलते हैं, धुमकुरिया। तो ये हमको धुमकुरिया लिखना है, धुमकुरिया। तो ये अपन को धुमकुरिया लिखना है। ये देखिए अब अपन को याद रखना है, यहाँ से पहला अपन लिख लेंगे इसी में धुमकुरिया युवा गृह। ये क्या चीज होता है, धुमकुरिया युवा गृह, सेम जैसे अपन उसमें लिखे थे। उसके बाद दूसरा लिखना है अपन को धुमकुरिया युवा गृह के, धुमकुरिया युवा गृह के उद्देश्य। अब अपन को बताना है इसमें इसके सदस्यों के बारे में। अब देखो ये हमारे लिए नया है तो हम तीसरा पॉइंट बनाएंगे धुमकुरिया के सदस्य, धुमकुरिया के सदस्य। अब ये धुमकुरिया के सदस्य जो है इसके बारे में अपन को देखना है। तो इसमें क्या करते हैं, एज का क्राइटेरिया। तो इसमें क्या है, जितने हमारे पास बॉयज एंड गर्ल्स होते हैं, जितने हमारे पास युवक और युवतियां होती है, युवक और युवतियां, मतलब जितने हमारे पास निब्बा निब्बी हैं, यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगर तेरह वर्ष के कम आयु के हैं तो इनको एक रो में बैठाएंगे ऐसे, तुम भैया एक साइड बैठो करके। उसके बाद हम देखेंगे जितने बॉय और गर्ल्स हैं, जितने हमारे पास युवक युवती हैं, वो तेरह से अट्ठारह वर्ष के लोगों को एक साइड अलग से फिल्टर कर देंगे। उसके बाद अट्ठारह साल से ज़्यादा के युवा युवती हैं उसको अपन एक साइड कर देंगे, तो इस साइड रख देंगे। तो ये तीन अलग अलग हमारे पास डब्बे बन जाते हैं। मतलब हम ये बोल सकते हैं इसमें क्या कर दिया है, डिवाइड कर दिया है, विभाजन कर दिया है कि तेरह साल से कम के बच्चे एक साइड रहेंगे, तेरह साल से अट्ठारह साल के बच्चे एक जगह, और अट्ठारह सॉरी अट्ठारह साल से अधिक के जो बच्चे हैं वो एक जगह। हालांकि एक ही जगह रहेगा लेकिन इसको कैटेगराइज कर दिए। जैसे उसमें जो घोटुल के सदस्य होते थे उनको क्या बोलते थे, वहां किसी लड़के या किसी लड़की का नाम नहीं ले रहे हम। अगर कोई लड़का युवक है तो उसी को हम लोग क्या बोलते थे, उसी में चेलिक। अगर हमारे पास कोई लड़की थी तो उसी को हम लोग बोलते थे मोटियारी। यहाँ पे इसका अलग मतलब होता है। यहाँ पे जो सदस्य रहेंगे तो अगर जो तेरह साल से कम वाले रहेंगे तो पहले तो हमको याद रखना है यहाँ से क्या, पहले को बोलते हैं अपन क्या, पूना जोरवार, पूना जोरवार। दूसरे जो तेरह से अट्ठारह साल के लड़की लड़कियां रहेंगे उसी को अपन बोलेंगे मजथुरिया जोरवार, मजथुरिया जोरवार।
उसके बाद याद रखना अगर 18 साल से जो अधिक के बच्चे रहेंगे, युवक युवतियां रहेंगी, उसी को अपन क्या बोलते हैं यहाँ पे, धांगर। क्या बोलते हैं अपन, सॉरी इसको बोलते हैं अपन धांगर। तो ये हमको याद रखना है जी किसको क्या बोलते हैं करके। अब देखिए अगला, अब इसमें यह है कि जैसे वहां पे युवकों को जो गाइड करने के लिए क्या होता था, एक बुजुर्ग, एक ओल्ड एज का एक पर्सन होता था, तो इसको इसमें क्या बोलते हैं इसको देखिए। तो अगर हमारे पास, अब ऐसे मत समझना कि सर सबके लिए अलग अलग होगा, नहीं जी, बच्चे जो हैं तेरह साल से भी छोटे हैं, तेरह साल से अट्ठारह साल के भी हैं और अट्ठारह साल, तो सबका एक रिप्रेजेंटेटिव होगा, सबका एक मुखिया होगा। ऐसे नहीं है कि यहाँ पे एज के हिसाब से होगा, नहीं। यहाँ पे बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है कि सर ऐसा होता है क्या, बिल्कुल ऐसा नहीं होता, नाम को सोचना है। अब देखिए तो हमको याद रखना है यहाँ पे जो पुरुष प्रमुख होता है, पुरुष प्रमुख, पुरुष प्रमुख, ये पुरुष प्रमुख को याद रखना है। तो पुरुष प्रमुख को इसमें हम लोग क्या बोलते हैं, धांगर महतो, धांगर महतो। और उसके बाद याद रखना है यहाँ पे जो महिला प्रमुख होती है, महिला प्रमुख होती है जो वुमेन हेड होती है, उसी को अपन बोलते हैं क्या, बारकी धांगरी, बारकी धांगरी। तो ये हमको ऐसा चीजों को थोड़ा सा क्या करना है, समझने की कोशिश करना है। अब देखिए अब इनके कार्य क्या होते हैं, ये सामान्यतः जो बारकी धांगरीन होती है, सामान्यतः प्रीफर किया जाता है कि ये क्या हो, कोई विधवा महिला हो, विधवा महिला। उसमें मत लिख देना घोटुल में कि घोटुल में अपन किसको पढ़े थे, घोटुल में अपन पढ़े थे किसको, बेलोसा पढ़े थे ना, तो बेलोसा के केस में विधवा महिला हो ऐसा जरूरी नहीं है। लेकिन अगर अपन उरांव जनजाति के युवागिरी धुमकुरिया को पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे हमको बारकी को याद रखना है कि एक विधवा महिला का होना हमारे लिए जरूरी है करके, ठीक है जी। या सुनो आगे बढ़े क्या, तो देखिए अब इसमें भी अलग से हम पॉइंट बना सकते हैं कि इसका सामाजिक महत्व क्या चीज होता है। हम इसको बताएं, जैसे हम वहां लिखे थे बिल्कुल वैसे ही लिखेंगे। और हम इसी में बता सकते हैं कि इसका सांस्कृतिक महत्व क्या है, कल्चरल आपके लिए इंपॉर्टेंस क्या है। तो हम अगर चीजों को लिखना चालू करें तो हम बिल्कुल लिख सकते हैं। तो हमको ऐसा लिखते लिखते चीजों को चलना है। अगर हम ऐसा करते करते चलेंगे तब हम क्या करेंगे, एक सीक्वेंस को पकड़ पाएंगे और तब हम बेहतर तरीके से लिखेंगे। अब हमको एक क्वेश्चन लेना है जो हमारे लिए कितने नंबर का है, पंद्रह नंबर का है, और वो है हमारे लिए जनजाति विवाह। तो चलिए भाई अगले प्रश्न के लिए अपन बढ़ते हैं। तो चलिए भाई आ, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अगर अब अपन इसी को थोड़ा सा देखने की कोशिश करें कि सर अगर अपन कैसे पढ़ें, तो देखिए सबसे पहले अपन युवा गृह पढ़े थे कि हमारे पास एक रात्रि मिलन केंद्र होता है, विद्या ग्रहण स्थल होता है, संस्कृति से परिचय कराते हैं, मानसिक डेवलपमेंट होता है। इसी में हम बोले थे कि अविवाहित जो युवक युवतियां होते हैं उसको सामाजिक रीति रिवाजों से और आपके लिए धार्मिक और सांस्कृतिक परंपराओं से क्या करते हैं, उनकी संस्कृति से शिक्षा दी जाती है। और विवाह के पूर्व शारीरिक संबंध बनाना क्या माना जाता है, निषेध माना जाता है। विवाह के पूर्व सॉरी विवाह के होने पर युवा गृह से क्या हो जाती है, सदस्यता समाप्त हो जाती है। उसके बाद अपन पढ़े थे कि अपन देखिए हम यहाँ से पढ़े थे युवा गृह मुड़िया में अपन घोटुल पढ़े थे, अबुझमाड़िया में भी घोटुल होता है, उरांव में धुमकुरिया, बिरहोर में गीती होना, अब भुइया में रंगभंग पढ़े थे, परजा में धागा बक्सर पढ़े थे, और भारिया भारिया में घसरवासा, और कोन में अपन देखेंगे धागड़ा घर होता है। देखिए तो इस प्रकार से अभी तक तो केवल आपको मुड़िया और उरांव दो जनजाति से आया है, आपको ये क्वेश्चन बदल के भी दे सकता है, तो हमको थोड़ा समझने का कोशिश करना है कि हमको इसको कैसे डील करना है। उसके बाद हम पढ़े थे कि आपके लिए जो घोटुल होता है, घोटुल के उद्देश्य क्या होता है, तो हम क्या बोले थे, सामाजिक शिक्षा देना, सांस्कृतिक शिक्षा देना, सेवा भाव जागृत करना और आपके लिए जीवन साथी के चुनाव में सहायक, तो अपन उधर इंग्लिश में। अब देखिए हम पढ़े थे घोटुल, घोटुल के सदस्य में पुरुष सदस्य को चिलिक बोलते थे, प्रमुख को सिरेदार बोलते थे, महिला सदस्य को मोटियारिन बोलते थे और महिला प्रमुख को क्या बोलते थे, बेलोसा। अब ये घोटुल के प्रमुख देवता में लिंगोपेन, मांदर, मांदरी, ये सबको देखे थे कि नहीं जी। घोटुल के प्रमुख देवता, घोटुल के प्रमुख वाद्य यंत्र, घोटुल के प्रमुख नृत्य और घोटुल का मनोरंजक नृत्य, तो हम इन सब चीजों को अपन यहाँ से देखे थे। अब देखिए अगला, अगला हमारे लिए है धुमकुरिया। तो धुमकुरिया में भी हम क्या पढ़े थे, जैसे युवा गृह से हम पढ़े थे, हमको अगर उद्देश्य देखा जाए तो ये, और हम यहाँ से पढ़े थे सदस्य, यहाँ पे हम क्या बोले थे, तेरह वर्ष से कम वाले को पूना जोरवा, तेरह से अट्ठारह वाले को अपन क्या बोले थे, मजथुरिया, मजथुरिया, मस्तूरिया जोरवार। उसके बाद याद रखना अठारह से अधिक वाले को अपन क्या बोले थे, धांगर। पुरुष को अपन महतो बोले थे, धांगर महतो, और महिला को क्या बोले थे, बारकी धांगरीन या बरकी धांगरीन। तो ये अपन को याद रखना है जी, ठीक है। तो अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं। अब देखिए अगला एक क्वेश्चन है हमारे लिए कि छत्तीसगढ़ के जनजातियों में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकारों का सॉरी विवाहों का वर्णन कीजिए। ऐसे क्वेश्चन आपको आते हैं। अब इसी क्वेश्चन को एक बार थोड़ा सा बदल दिया है और इसको लिखा है विभिन्न प्रकार के विवाहों की जगह में क्या लिखा है, अधिमान्य, मतलब जो इनके आपके लिए सोसाइटी में जो मान्य विवाह है उनके बारे में बोला है, तो अधिमान्य विवाह। तो चलिए अब ये जैसा ये क्वेश्चन को चेंज कर देगा, छत्तीसगढ़ की जनजाति में पाए जाने वाले अधिमान्य विवाहों का वर्णन कीजिए। ये कोनो किताब लिखा नहीं है, लेकिन क्वेश्चन दो दो बार आया है, वो भी पंद्रह पंद्रह नंबर के पिछले दस साल में। अब देखो ऐसे क्वेश्चन को अपन को कैसे डील करना है उसको देखिए। सबसे पहले तो हमको याद रखना है कि जनजातियों में विवाह क्या होता है। जनजातियों में जो विवाह होता है, जनजातियों में विवाह पद्धति, अपन ऐसा एक टॉपिक बना ले। अभी विवाह पद्धति में सबसे पहले याद रखना जी कि इनका विवाह एकल विवाह भी होता है, एकल विवाह, ठीक है। दूसरा होता है आपके लिए बहुविवाह, तो अपन को याद रखना बहुर्विवाह, और इसी में होता है इनका पुनर्विवाह, पुनर्विवाह। तो तीनों प्रकार के विवाह होते हैं। एकल विवाह को बोलते हैं मोनोगेमी, इसको बोलते हैं पॉलीगेमी, और उसको बोलते हैं रीमैरिज। तो अपने को तीन प्रकार के आपके लिए क्या होते हैं, मैरिज होते हैं। इसमें याद रखना इनके विवाह पद्धति में किसी पुरोहित की आवश्यकता नहीं होती, किसी पंडित की इनको जरूरत नहीं होती, ठीक है जी, ये याद रखना अपन को। अब देखिए अगर विवाह को अपन <coughs> बांटे डिवाइड करें तो विवाह को सबसे पहले अपन क्या ले लेते हैं, सामान्य विवाह। पहले अपन ले लेते हैं सामान्य विवाह, उसके बाद मैं बताऊंगा इसी में और क्या आता है। उसके बाद दूसरा दूसरा विवाह का प्रकार <coughs> ले लिए अपन गंधर्व विवाह, गंधर्व विवाह। तीसरा अपन इसी में विवाह को देख लिए उड़रिया विवाह, उड़रिया। और चौथा विवाह का एक प्रकार होता है जो उसे अपन क्या बोलते हैं, जनजाति विशेष विवाह, जो उसी जनजाति में होता है, जनजाति विशेष। अब मैं आपको बताऊंगा, जैसे अपन एक क्वेश्चन, एक वर्ड यूज किए थे अधिमान्य, मतलब कौन वैलिड होता है, जो कौन आपके लिए एक्सेप्टेबल होता है। देखिए सबसे पहले अगर सामान्य विवाह में देखा जाए तो सामान्य विवाह में पहला विवाह होता है हमारे लिए पेडुल, पेडुल होता है। पेडुल विवाह जो है क्या है आपके लिए, बस्तर का सामान्य विवाह, बस्तर का सामान्य विवाह, सामान्य विवाह, ये बस ये याद रखना, बस्तर का सामान्य विवाह। अब देखिए दूसरा दूसरा अपन पेडुल, पेडुल के बाद इसी में पढ़ते हैं क्या, पारिंगधन, पारिंगधन, पारिंगधन। पारिंगधन मतलब आपके पास इतना धन है कि आप अपने परी को खरीद सकते हो, तो इसी को बोलते हैं पारिंगधन। पारिंगधन मतलब इसमें क्या होता है आपके लिए, इसी को आपके लिए क्रय विवाह भी बोला जाता है। मतलब आपके पास इतना पैसा है कि आप क्या कर सकते हो, जो आपकी जो लड़की है जिससे आप शादी करने वाले हो उसको वधु मूल्य चुका सकते हो, तो इसी को बोलते हैं वधु मूल्य चुकाकर विवाह करना, वधु मूल्य चुकाकर विवाह करना मतलब to paying the bridal price बोल सकते हैं। तो जो ब्राइड का प्राइस होता है उसको आप पे कर देंगे, तो पेइंग the bridal price. उसके बाद जो विवाह होता है उसी को अपन क्या बोलते हैं, परिंगधन। ये भी आपके लिए कॉमन है, ठीक है जी। तो आप बढ़िया पीएससी वीएससी लगा लो, मरद ले पढ़ लो, उसके बाद जाके सीधा परिंगधन विवाह कर लो। अरे यार सुनो, तो ये अपन को याद रखना पहला पेडुल, दूसरा याद रखना अपन को क्या, परिंगधन, तीसरा याद रखना अपन को लमसेना, लमसेना विवाह। लमसेना या इसी को बोला जाता है सेवा विवाह, तो सेवा मैरिज बोला जाता है या लमसेना मैरिज बोला जाता है। अब इसमें क्या चीज होता है सेवा। अब भैया ऐसा थोड़ा है कि कोई आदमी अपन क्या करे, चार चार बार Mains का पेपर लिख दे और चार चार Mains के पेपर के बाद इंटरव्यू ना निकले, हो सकता है ना, लेकिन आप तो हो टैलेंटेड, आप भी एक कैंडिडेट थे, लेकिन ऐसे में क्या कर सकते हो आप, पैसा चुकाने के लिए क्या नहीं हो, आपके पास उतना पैसा है नहीं। हमारे यहाँ उल्टा चलता है, अगर कोई बढ़िया पोस्ट पा लिया तो वो क्या करेगा, दहेज लेगा। इनके में जबरदस्त है भैया, आपको दहेज देना है कि हाँ मेरे को ये लड़की पसंद है तो मैं पैसा दूंगा, उसके बाद मेरे किससे शादी करवा दो। देखो ये रिश्ता वही सोच नहीं वाली बात है, हमको याद रखना लमसेना इसमें क्या है, अगर कोई वधु मूल्य चुकाने में सक्षम नहीं है, वधु मूल्य नहीं दे पा रहा है, ब्राइडल प्राइस नहीं दे रहा है, तो ये कुछ अलग काम करेगा। ये क्या करेगा, अपने इन-लॉज के घर जाके अपने ससुराल के घर में एक निश्चित अवधि तक काम करेगा। तो ये क्या करता है, अपने ससुराल जाके, अपने ससुराल जाकर, अपने ससुराल जाकर एक निश्चित अवधि तक, एक निश्चित अवधि तक क्या करता है, सेवा का काम करता है। देखिए जी ध्यान से समझना है, मतलब वो क्या करेगा, जो आपके लिए वो रहेगा ग्रूम रहेगा, वो अपने ब्राइड के घर जाएगा और बोलेगा भैया I am unable to pay the money, लेकिन वो क्या बोलेगा, I am able to give the certain time period service. वो जाएगा वहां सर्विस देगा और अपने जितने इन लॉस रहेगा सब इन लॉस को क्या करेगा, एग्री करेगा, खुश करेगा। उसके बाद बोलो मैं इसके लायक हूं कि नहीं है, आज नहीं तो कल मेरे मेहनत का जरूर मिलेगा फल। तो वो क्या करेगा, जो मेहनत कर रहा है उसका उसको फल मिलना जरूरी है। तो ये क्या करेगा, भैया मैं आपके घर आ गया हूँ, आज नहीं तो कल मैं पेपर निकाल ही लूंगा, तो मैं चाहता हूँ कि अभी मेरे पास दहेज देने के लिए पैसा नहीं है, लेकिन आपके पास अपनी बेटी देने का बिल्कुल समय है, कल मेरा अच्छा समय आएगा, अपना टाइम आएगा तो मैं देख लूंगा करके। तो यहां से याद रखना, लमसेना जो ससुराल में लड़का अपने ससुराल जाकर एक निश्चित अवधि तक क्या करता है, सेवा करता है। बाद में इसके जो लड़के के ससुराल वाले हैं, लड़के के ससुराल वाले <clears throat> ये अगर एग्री कर जाएं तो उसको क्या बोलते हैं अपन, लमसेना। और चौथा होता है हमारे पास गुरावट विवाह, गुरावट विवाह, गुरावट गुरा सॉरी गुरावट विवाह। तो ये गुरावट विवाह क्या चीज होता है समझिए। गुरावट विवाह मतलब इसमें क्या हो रहा है, घर में लड़के लड़की की अदला बदली, मतलब वर वधु की अदला बदली, मतलब exchanging of bride and groom. मतलब अगर हमारे पास क्या है, एक लड़का है वो एक लड़की है, मतलब मान के चलो ए हमारे पास एक लड़का है, ये बी नाम की एक लड़की को खोज रहा है। अब ए की बहन है, इस ये इसकी सिस्टर है कौन सी, और ये बी का एक भाई है, उसका क्या नाम है आपके लिए, डी। तो ये क्या करेंगे, ये इससे शादी कर लेंगे, इससे शादी कर लेंगे, इससे क्या होगा, इनको इनको दहेज नहीं देना पड़ेगा, इनको इनको दहेज नहीं देना पड़ेगा। एकदम सो सिंपल सो इजी। तो हमको याद रखना ही है, तो ये हमको याद रखना है जी कि इसमें क्या हो रहा है, वर वधु की या लड़के लड़कियों की क्या हो रहा है, अदला बदली हो रहा है, उसी को अपन क्या बोलते हैं, गुरावट। ये सबसे अच्छा चीज होता है, इसमें किसी पैसा वैसा देने का झंझटे नहीं है करके, ठीक है जी। अगला बढ़े क्या, तो ये बस्तर का सामान्य विवाह है या जनजातियों में सामान्य विवाह। अब देखिए अगला है गंधर्व विवाह। तो गंधर्व विवाह <clears throat> गंधर्व विवाह में पहला विवाह आता है आपके लिए कौन सा, पोटा विवाह। तो ये हमको याद रखना है पोटा विवाह। ये पोटा विवाह क्या होता है, इसमें कोई विवाहित स्त्री है, विवाहित स्त्री जो पहले जिसका शादी हो गया जी, और वो क्या कर ले, किसी अमीर व्यक्ति से विवाह कर ले, अमीर व्यक्ति से, कोई अब मैरिड वुमेन और ऑलरेडी मैरिड है वो, और वो क्या कर रही है, किसी रिचर रिच मैन से क्या कर लेती है, शादी कर लेती है, तो ऐसे क्या बोलते हैं अपन, पोटा विवाह। तो ये गंधर्व विवाह है, ये समाज में मान्य नहीं है। ये इसी को बोला गया था आपके लिए अधिमान्य, जो वर्ड बोला गया था ना अधिमान्य, कि किसको किसको अधिकृत, अधिकृत रूप से मान्य किया गया, अधिकृत रूप से मान्य। तो ये जो विवाह है ये मान्य नहीं है, ये गंधर्व विवाह को मान्य नहीं बोला जाता है, लेकिन बताएंगे कि इसको मान्य कैसे बनाया जाता है। देखिए तो पहले अपन को याद रखना है पोटा विवाह। दूसरा, दूसरा इसी में होता है हमारे पास क्या, पाय सेतुर, पाय सेतुर, पाय सोतुर विवाह। ये पाय सोतुर विवाह, पाय सोतुर मतलब पाने को आतुर है, मतलब मेरे को लड़की चाहिए, बात खत्म, मेरे को उसी शादी करना है करके, तो पाने को आतुर, पाने को आतुर मतलब लड़का कुछ भी कर सकता है लड़की को पाने के लिए, चाहे लड़की का किडनैप करके उसका अपहरण करके विवाह करे, अपहरण करके विवाह करे। अरे यार सुनो, तो इसमें जो क्या होता है, ग्रूम होता है, अपनी जो ब्राइड होती है उसको क्या कर लेता है, किडनैप कर लेता है और उससे शादी कर लेता है। तो ऐसे जबरदस्ती फोर्सफुली लड़की के इच्छा विरुद्ध या लड़की के परमिशन के बगैर उससे फोर्सफुली अगर विवाह कर लिया जाए तो इसको क्या बोलेंगे, पायसेतुर। ये भी समाज में मान्य नहीं है, लेकिन इसको भी कैसे मान्य किया जाता है इसको बताएंगे। और तीसरा, तीसरा हमारे पास विवाह होता है, उस विवाह को बोलते हैं अपन हट, हट विवाह। इसको भी आपको बता रहा हूं ये कैसा विवाह होता है। तीसरा, तीसरा प्रकार के विवाह को याद रखना अपन को हट विवाह, ये हट विवाह को याद रखना है, ये, ये हट विवाह को अपन को याद रखना है जी। देखिए सबसे पहले याद रखना इसी में क्या आता है अपन को, भगेली, भगेली। इसमें इनके हट विवाह में उल्टा होता है, स्टोबन मैरिज बोलते हैं ना, तो स्टोबन मैरिज इनके में अलग होता है। इसमें हमारे यहाँ क्या होता है, लड़के पसंद कर लेते हैं, मैं इसी लड़की के साथ शादी करूंगा और मेरे किसी लड़की के साथ शादी करना है, इनके में उल्टा हो रहा है। लड़कियां लड़के घर में जाके चल दे रही है, टिंग टिंग करके दर, वो क्या बोले दरवाजा डोर बेल बजाई, जैसी लड़के के माता पिता निकले ऐसे पैर छू दिए और बोले भैया कि आज से मैं तोर बहू हूँ, तो लड़का मैं पसंद करा था, मोला तोरेज घर रहना। अरे पूरा यहाँ माहौल उल्टा हो गया। तो हमको याद रखना इसी को बोलते हैं क्या, भगेली। भगेली में लड़का, तो ये कौन सी जनजाति में होता है आपके लिए, क्या <clears throat> गोंड जनजाति। उसके बाद याद रखना अपन को इसी में क्या एक होता है आपके लिए, सॉरी पहले याद रखना भगेली, उसके बाद याद रखना इसी में एक विवाह होता है हमारे लिए कौन सा, ढुकू। क्या होता है हमारे लिए, ढुकू। ढुकू विवाह, कोई भी चीज ढुलता कैसे, जैसे भागते किससे हैं, गोड़ से, ढुकू, ढुकू मतलब होता है ढुलना, तो ढुलेगा कहाँ से, वो स्लोप से, स्लोप कहाँ से बनता है, पहाड़ में, तो हमको याद रखना है यहाँ से पहाड़ी कोरवा, तो ये हमको याद रखना है जी।
तो देखिए ये क्या होता है हट विवाह। हट विवाह ऐसे थोड़ा ना किसी लड़के की इच्छा विरुद्ध आप शादी नहीं कर सकते उससे, लेकिन अगर ऐसा विवाह होता है और ये एक लंबा टाइम तक चलता है, कोई लड़की अगर ज्यादा ही जिद कर रही कि मेरे किसी शादी करना है, कोई एक विवाहित स्त्री जो ऑलरेडी मैरिड एक वुमेन है किसी रिचर मैन के साथ क्या कर लेती है, शादी कर लेती है, और कोई लड़का जबरदस्ती किसी लड़की को किडनैप करके अगर शादी कर लेता है तो इसका क्या होता है, समाज में एक बैठक होता है। समाज में बैठक के बाद पूछा जाता है लड़की को कि तुम अभी इससे एग्री हो कि नहीं है, ये लड़का तुमको ठीक से खुश रख पा रहा है कि नहीं, और लड़की को भी पूछा जाता है। अगर कोई थोड़ा सा तालमेल लगा और बाद में उन लोग अगर एग्री कर देते हैं तो ऐसे क्या होता है, जाति भोज का आयोजन किया जाता है, सब एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, एक दूसरे को बैठाया जाता है, जैसे शादी में अपन खाना खिलाते हैं, रिसेप्शन देते हैं, इन लोग भी एक रिसेप्शन देते हैं और बाद में इनका विवाह करवा देते हैं, उसी को अपन बोलते हैं गंधर्व विवाह। और एक होता है उड़रिया। उड़रिया में क्या होता है, अगर कोई युवक है कोई युवती है, एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, तो ये इसी को बोल सकते हैं सोझे सोझे लव मैरिज। अगर घर वाले क्या नहीं किए, एग्री नहीं किए, तो बोले भैया ते राजी मैं राजी, क्या करेगा काजी, दोनों कोई भग के हो जाते हैं यहाँ से शादी। तो ये दोनों कोई अगर भग के शादी कर लेते हैं, तो घर से अगर भग के शादी कर लेते हैं तब इसी को क्या बोलते हैं, उड़रिया। ये भी शुरू में मान्य नहीं होता, बाद में मान्य कब कर दिया जाता है, जब बोले कि हम क्या देंगे, समाज को पेनल्टी देंगे और समाज को क्या करेंगे, भोज खिलाएंगे करके। तो यहाँ अपने अपने सोसाइटी में सबको रिसेप्शन देना पड़ता है और साथ में इनको कुछ पेनल्टी देना पड़ता है, उसको क्या बोलते हैं। तो ये भी क्या है आपके लिए अमान्य विवाह है शुरू में, और ये भी आपके लिए अमान्य विवाह है। उसके बाद अपन देखते हैं जनजाति विवाह में। जनजाति विवाह में हमको याद रखना है, यहाँ से हम बोल रहे हैं जनजाति विवाह, पहला हम बोले थे यहाँ पोटा विवाह, यहाँ हम बोल रहे हैं पाटो विवाह, पाटो। तो पाटो विवाह में हमको याद रखना है कि हमारे पास क्या होता है, कोई अगर क्या है हमारे पास एक विवाहित स्त्री है, विवाहित स्त्री है मतलब एक मैरिड वुमेन है, और वो किसी भी व्यक्ति के साथ, किसी भी व्यक्ति के साथ व्यक्ति के साथ क्या कर ले, विवाह कर ले, तो उसी को हम क्या बोलेंगे अपन, पाटो विवाह। ठीक है जी। तो याद रखना ये जो पाटो विवाह होता है ये किस में होता है, परजा जनजाति में होता है, और ये जो पोटा विवाह होता है ये किस में होता है, कोरकू जनजाति में होता है। तो आपको जनजाति के हिसाब से अपन को गैस करना है। दूसरा दूसरा अपन को याद रखना यही इसी में दूसरा जनजाति विवाह में होता है कि आपके लिए चढ़ विवाह होता है, चढ़ विवाह, चढ़ विवाह। तो चढ़ चढ़ में याद रखना अगर कोई लड़का है जो आपके लिए ग्रूम है, अगर बारात लेके लड़की के घर जाता है, ब्राइड के घर जाता है, तो ये होता ही है, लेकिन ये अपन को याद रखना ये कौन सी जनजाति में, गोड़।
अगर जो जनजातियों में सबसे बड़ी जनजाति है, सबसे बड़ा ट्राइब है गो ट्राइब, इसमें अगर लड़का जो इसमें ग्रूम है अगर ब्राइड के घर क्या लेता है, अपना वेडिंग प्रोसेशन करता है, अपना बारात लेके जाता है, तो उसी को अपन क्या बोलते हैं, चढ़ विवाह होते हैं। तो इसको अपन को याद रखना है, ठीक है जी। तो अपन को याद रखना है चढ़ विवाह। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि हम अगर बताएं तो पूरा चीजों को बता सकते हैं कि कैसे कैसे हमारे पास विवाह होता है और किस किस प्रकार के हमारे पास विवाह पद्धतियां होती है। अगर हम इन सबको लिखें और बाद में हम बोलें कि समाज में ये दो प्रकार के, पहला आपके लिए सामान्य विवाह, दूसरा जनजाति विशेष विवाह, ये दोनों के दोनों मान्य हैं। और आपके लिए अमान्य विवाह में गंधर्व विवाह और उड़ारिया विवाह है। लेकिन बाद में क्या होता है, एक मीटिंग किया जाता है, उसके बाद अगर परमिशन दिए दिया जाता है तो इस विवाह को जो अमान्य विवाह है उसको मान्य विवाह में क्या किया जाता है, कन्वर्ट किया जाता है। तो इस प्रकार से हम चीजों को लिख सकते हैं कि हमारे लिए कैसा कैसे है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो जरूर मैं चाहूंगा कि एक लाइक एक कमेंट करें और आपको बताएं कि ये वीडियो कैसा लगा और क्या ये आपके Mains के आंसर राइटिंग के लिए हेल्पफुल रहा कि नहीं रहा। ठीक है जी, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार और जय छत्तीसगढ़।